Bermuda Triangle एक ऐसी जगह जहां पर प्लेन और शिप्स जाते तो हैं पर कभी वापस नहीं आते। इस रहस्यमयी जगह का सच क्या है, आइए साथ में पता करते हैं। इस video को चार सेगमेंट में डिवाइड किया गया है। First, understanding the Bermuda Triangle. ये एक अटलांटिक ओशन का एरिया है जो फ्लोरिडा, प्यूर्टो रिको और बरमूडा टेरिटरी के बीच में पड़ता है। Bermuda Triangle या डेविल ट्रायंगल, ये नाम फर्स्ट टाइम 1964 में विंसेंट गार्डिस ने अपनी एर्गोसी मैगजीन में मेंशन किया था। Second, why Bermuda Triangle is dangerous. 5 दिसंबर 1945 में पांच टोरपीडो बॉम्बर्स ट्रेनिंग मिशन पर गए थे। वो लोग Bermuda Triangle के अंदर घुसे तो सही, पर अचानक उनके साथ ऐसा क्या हुआ जो कभी उसको पार नहीं कर पाए, जिसके बाद उनको ढूंढने के लिए एक रेस्क्यू मिशन स्टार्ट किया गया। वो लोग भी Bermuda Triangle में गए पर कभी वापस नहीं आए। और भी कई केसेस उस जगह पर हुए। इन सब से कुछ लोगों ने कहा कि वहां पर एलियंस है, तो कुछ ने कहा कि सी मॉन्स्टर्स हैं, और कुछ लोगों ने कहा कि दूसरे यूनिवर्स में जाने का रास्ता है। Third, mystery behind the stories. दरअसल कमाल की बात यह है कि इन स्टोरीज का कोई प्रूफ ही नहीं है। ये जितनी भी घटनाएं हुई ये काफी पुरानी थी, जिस वक्त टेक्नोलॉजी भी इतनी एडवांस नहीं थी, जिस कारण ये एलियंस और मॉन्स्टर वाली कहानियां फैल गई। और इनमें से ज्यादातर कहानियां मीडिया और मूवीज ने फैलाई थी जो उस टाइम रिलीज हुई। Fourth, fact and research on the Bermuda Triangle. जब साइंटिस्टों ने इन घटनाओं पर research करी तब उन्हें कुछ अलग ही कारण पता चले। जिस एरिया में ये सब हो रहा था वहां पर अर्थ का नेविगेशन सिस्टम बहुत स्ट्रांग है, जिस कारण इंसानों के द्वारा बनाए गए नेविगेशन सिस्टम फेल हो जाते हैं। तो हो सकता है नेविगेशन न होने के कारण वो ओशियन में ही खो जाते हैं। साथ ही उस एरिया का वेदर बहुत ज्यादा खराब है, जो लोगों को गलतियां करने पर मजबूर कर देता होगा। और ये एकमात्र ऐसी जगह नहीं है जहां पर ऐसे कांड हुए, और जो शिप्स गायब हुए उनका नंबर भी इतना ज्यादा नहीं था। और भी कई ओशियंस है जहां पर ये सब होता रहता है। बस Bermuda Triangle को मीडिया और मूवीज ने हवा दे दी थी। तो बस इतना ही दोस्तों, अगर आपने इस video से कुछ भी सीखा हो तो लाइक कर देना, इससे एक मोटिवेशन मिल जाता है। साथ ही ऐसी और वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। अब मिलते हैं नेक्स्ट video में।